सभी लोगों को नमस्कार, जय हिंद। आज के वीडियो में Assam Rifle headquarter director general Assam Rifle में जो आयोजित सम्मान समारोह में जो हमारे lieutenant general Vikas Lakhera A V S M S M महानिदेशक DGR Assam Rifle द्वारा दिया गया संदेश आप तक पहुंचाने का है। यह सम्मान समारोह 31 अगस्त 2024 को जो है headquarter director general Assam Rifle Laitkor Shillong में आयोजित किया गया था। 31 अगस्त 2024 को Assam Rifle से सेवानिवृत्त होने वाले 119 जेसीओ साहब और ओआरएस को सम्मान समारोह में राष्ट्र के लिए उनकी निस्वार्थ सेवा के लिए सम्मानित किया गया। इसके अलावा उन्हें सर्टिफिकेट और फोटोग्राफ्स दिए गए। डीजी साहब ने सेवानिवृत्त होने वाले जो Assam Rifles के लोगों को Assam Rifles में दशकों तक सच्ची निष्ठा से देश की जो सेवा करने करके सकुशल सेवानिवृत्ति पर आ, उन्हें शुभकामनाएं दी, बधाई दी और धन्यवाद दिया। और उन्होंने एक भाव, भावनात्मक स्पीच दिया। उन्होंने कहा कि देश की सेवा का मौका हर किसी को नहीं मिलता है। जब तक हम भर्ती, जब हम भर्ती होते हैं हमारे साथ बहुत सारे लोग लाइन में खड़े होते हैं, लेकिन उसमें से कुछ ही आ, लोग सेलेक्ट होते हैं। और भर्ती होते समय हर किसी को देश सेवा की ललक होती है एक, और भर्ती होने के दिन ही हम अपनी जिंदगी को देश को समर्पित कर देते हैं। डीजी साहब ने कहा कि आप लोग सकुशल देश की सेवा दशकों तक करने के बाद वापस एक बार फिर से अपने परिवार में जा रहे हो, यह बहुत खुशी की बात है। यह गौरव हर किसी को नसीब नहीं होता है। बहुत सारे लोग देश की रक्षा सुरक्षा करते हुए देश के लिए शहीद हो जाते हैं, कुर्बान हो जाते हैं। यह भी एक गौरव की बात है देश के लिए। लेकिन आप लोग इतने दशकों तक जो है सेवा करके विपरीत और कठिन परिस्थितियों में देश के नॉर्थ ईस्ट में, जम्मू कश्मीर, श्रीलंका, हैती जैसे देश में सेवा करने के बाद अपने परिवार में एक बार फिर से नया जीवन शुरू करने के लिए जा रहे हैं, यह बहुत खुशी और गौरव की बात है। डीजी साहब ने कहा कि देश की सेवा नौकरी नहीं है, यह एक समर्पण है, त्याग है, सेवा है, बलिदान है, यह नौकरी नहीं है। डीजी साहब ने कहा कि सेवा के दौरान सुख दुख कष्ट आते हैं जाते हैं। जीवन में दुख या कष्ट आना भी जरूरी होता है, तभी तो सुख का आनंद लिया जा सकता है और उसका एहसास होता है।
उन्होंने डीजी साहब ने कहा कि जीवन में यदि बुरे दिन नहीं आएँगे तो अच्छे दिनों का पता कैसे चलेगा। डीजी साहब ने कहा कि Assam Rifles लगातार विपरीत और हालत में, आ, विपरीत मौसम में देश की सेवा करती है और पुराने लोगों ने बहुत मुश्किल और विपरीत हालातों में देश की सेवा की है। आ, अभी सभी ने देखा होगा कि उन्होंने कहा कि किस तरह से लोग आ, देश के विभिन्न भागों से, चेन्नई से, कहीं जम्मू कश्मीर से, हरियाणा, पंजाब से, उत्तराखंड से गुवाहाटी पहुंचते हैं। गुवाहाटी से भी फिर तीन दिन आगे त्रिपुरा, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम को तीन दिन और लगते हैं थे। और ट्रेन में जो है, सच बात सही है कि खड़े खड़े भी जाना पड़ता है था, और ट्रेन की छत में भी किस तरह से लोग अपना सामान ले जाते थे, लाते थे। छुट्टियां बहुत सारे छुट्टी नहीं लेते थे। बहुत डीजी साहब ने ये पूरा, हालांकि नहीं कहा, लेकिन ये डीजी साहब ने कहा कि आपने विपरीत हालात में देश की सेवा की। हालांकि समय के साथ साथ हालात बदले हैं, देश ने तरक्की की, जिस कारण अभी कुछ सुविधाओं का विस्तार हुआ है। आ, उन्होंने 80, डीजी साहब ने 80 और 90 के दशक में नॉर्थ ईस्ट में जब आतंकवाद चरम सीमा पर था, उस परिस्थिति में सेवा का भी उल्लेख किया Assam Rifles का। उन्होंने Assam Rifles के लोगों को उनकी सेवा के लिए धन्यवाद दिया और तालियां बजाई। उन्होंने कहा कि मिल बैठकर हर प्रेम से हर समस्या का समाधान हो सकता है। उन्होंने कहा कि अधिकतर लोग Assam Rifles के अब पचास साल से कम उम्र में सेवानिवृत्त हो रहे हैं और उन्होंने कहा कि घर में जाने के बाद खाली मत बैठना और कुछ न कुछ काम जरूरी है, क्योंकि खाली दिमाग शैतान का घर होता है। डीजी साहब ने कहा कि समाज हित में, अपने गांव मोहल्ले के हित में आ, जो कुछ भी अच्छा किया जा सकता है, दूसरों के हित में, सुधार की दिशा में जो कुछ भी अच्छा हो हो सकता है, उसमें अपना समर्थन और योगदान देना है। डीजी साहब ने कहा कि आपको लोग सम्मान तभी देंगे जब आप सक्षम होंगे और आप समाज के लिए, दूसरों के लिए कुछ करने में व्यस्त रहेंगे। उन्होंने उदाहरण दिया कि रुकना नहीं है। उन्होंने एक नई कार का उदाहरण दिया। अगर आप नई कार खरीद के उसे छः महीने के लिए घर में रख दो, चलाओ नहीं, तो बाहर निकालोगे तो बाद में उसमें जंग लग जाएगा और वो कार बर्बाद हो जाएगी और आपका पैसा बर्बाद हो जाता है। इसी तरह मकान बना दिया और उसमें उसकी मेंटेनेंस, रिपेयरिंग नहीं की, उसमें ध्यान नहीं दिया, तो फिर वो मकान भी कुछ समय के बाद बंजर पड़ जाता है। इसी तरह से हमारा शरीर है, अगर हम इसे सही नियम से व्यस्त नहीं कर रखेंगे, सही काम नहीं करेंगे, तो इसे सही दिशा में लेकर नहीं चलेंगे तो हम ये शरीर भी बेकार हो जाएगा, क्योंकि रुका हुआ पानी भी सड़ जाता है और कुछ समय के बाद वो रुके हुए पानी से बदबू आने लगती है और इसलिए उस पानी को रुकने नहीं देना है, उसी तरह शरीर को भी ज़्यादा आराम नहीं देना है, इसलिए बहता पानी की तरह बनना है। डीजी साहब ने कहा कि नशे के बारे में सुझाव दिए कि शराब के नशे से अच्छे कई और नशे हैं। कोई पूजा पाठ का नशा होता है किसी को, किसी को एक्सरसाइज करने का नशा होता है, किसी को पढ़ने का नशा होता है, किसी को गाने का नशा होता है, किसी को योगा करने का नशा होता है, किसी को घूमने का नशा होता है। इसलिए ऐसा नशा करना है जो आपको, आपके शरीर को, आपकी जिंदगी को नुकसान न पहुंचाए। इसलिए जिंदगी को नुकसान न पहुंचाए बगैर जिंदगी को सफल बनाने के लिए वो नशा करें, ऐसा नशा करें जिससे आपकी जिंदगी सफल हो। डीजी साहब ने कहा कि इतने साल फौज में कठिन विपरीत हालातों में देश की सेवा आ, आ, करके पेंशन जा रहे हो तो कम से कम 30-40 साल पेंशन लेकर जाना है, पेन जीना है, 30-40 साल पेन, पेंशन जो है खाना है। उन्होंने कहा कि हमें सेल्फिशनेस नहीं बनना है बल्कि सेल्फिश लेस बनना है। हमें ऐसा करना होगा कि ऐसे काम करने होंगे कि हमारे कारण अगर दो आदमी का भला हो सकता है तो उन्होंने सेवानिवृत्त होने वाले लोगों को कहा कि आज हम, तो ये बहुत अच्छी बात होगी। उन्होंने सेवानिवृत्त होने वाले लोगों को कहा कि आज हम यहाँ बैठे हैं, कल हमें भी आपकी साथ ही बैठना है, जहाँ आप बैठेंगे रिटायरमेंट के बाद वहीं हमने भी आना है। तो ये अच्छी बात है होगी। और उन्होंने कहा कि आने वाले समय में हम असम राइफल के जवानों को सेवानिवृत्त होते समय और अच्छा फंक्शन समारोह करेंगे। जिस तरह से आर्मी के अंदर हर महीने 50-60 ऑफिसर्स सेवानिवृत्त होते हैं तो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ साहब महोदय उन्हें एक सर्टिफिकेट देते हैं। इसी तरह से हम भी आपको सर्टिफिकेट देंगे। अंत में डीजी साहब ने सभी 31 अगस्त 2024 को असम राइफल से सेवानिवृत्त होने वाले जवानों को, जेसीओ साहब को, सबको असम राइफल की तरफ से, सभी ऑफिसर साहब, जेसीओ साहब की तरफ से शुभकामनाएं, बधाई और धन्यवाद दिया। तो ये आयोजन 31 अगस्त को आयोजित किया गया था लाइकोर DGR Shillong में। तो ये थे, ये हमा, हमने हमारे पास ये कुछ फोटोग्राफ्स और ये मैसेज आया था, वीडियो आया था, तो हमने कहा कि अब उस वीडियो साहब की आवाज़ को हम इसमें नहीं दिखा सकते, कॉपी राइट का भी मामला होता है, तो हमने उसको पढ़ के याद करके हमने आपको डीजी साहब की जो बात है आप तक पहुंचाई। तो आपको कैसा लगा वीडियो को अधिक से अधिक आप शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक लोगों तक, हमारे लोगों, भूतपूर्व सैनिक, सेवानिवृत्त सैनिक परिवारों तक पहुंचाएं। नमस्कार, जय हिंद।